Hello and welcome to Angreji ki patshala. और आज हम करेंगे क्लास टेंथ इंग्लिश का कॉम्प्रिहेंशन पैसेज नंबर पाँच और लेसन है हमारा सेकंड। इसमें क्या कहते हैं राइटर कि इन लाइफ एवरी मैन, कोई भी इंसान हो, has twin, twin means two obligations, उसकी जो ड्यूटी है, जो जिम्मेवारी है या जवाबदेही है, वो कितनी है? दो हैं। कौन कौन सी? पहली ऑब्लिगेशन टू हिज फैमिली, अपने परिवार के प्रति जिम्मेवारी या जवाबदेही। परिवार में कौन कौन आ जाते हैं? To his parents, his wife and children, जो मतलब आपकी बिल्कुल नियरेस्ट फैमिली है, जिसमें आपके पेरेंट्स आ गए, मदर फादर, उसके बाद आपने मैरिज की है तो आपकी वाइफ आ गई, और फिर आप दोनों के जो बच्चे होते हैं, तो टोटल एक, दो और तीन जनरेशन्स तो हमारे ह्यूमन बींग्स में देखी जाती हैं। तो एक तो वो ऑब्लिगेशन हो गई, और दूसरी देखिए क्या है, his he has an obligation to his people, जो उसकी फैमिली का जो ये अभी हमने ट्री बनाया है, इस फैमिली ट्री के आसपास जो पड़ोसी हैं, उसके जो दोस्त हैं, जो दूसरे रिश्तेदार हैं, मीन्स पूरी की पूरी सोसाइटी उसकी पीपल, हिज कम्युनिटी, जो समाज, जिस समाज में वो रहता है, अपने पड़ोसियों के प्रति जवाबदेही, अपने समाज के प्रति जवाबदेही, एंड हिज कंट्री, अपने देश के प्रति जवाबदेही। इन अ सिविल, जिस सोसाइटी में हम रहते हैं ये सिविल है, सभ्य है, हम लोगों के रहने के लिए है, एंड ह्यूमन, और इंसानों की है, ये इस इंसानों की बस्ती में each man is able to fulfil those obligations, ये दोनों तरह की जिम्मेवारी सिर्फ और सिर्फ इंसानों की बस्ती में ही पूरी की जा सकती हैं, according to his own inclination and ability. जिस व्यक्ति में जितना वो योग्य है या जितना वो कर सकता है, जो उसकी इंक्लिनेशंस हैं, उसकी एबिलिटीज़ हैं। But in a country like South Africa, South Africa में जो बात की थी कि 1900 के पहले दशक से लेकर 1900 के आखिरी दशक तक जो वहाँ रंग भेद नीति थी, गोरे काले का जो भेद था, उसके विषय में कहते हैं क्या, कि इसमें क्या हो गया था, ए मैन ऑफ कलर, अगर कोई भी व्यक्ति रंग वाला है, काले रंग वाला है, हु अटेम्प्टेड, अगर अटेम्प्ट करना प्रयास करना, कि अगर उसने प्रयास भी कर लिया to live as a human being, कि मैं एक इंसान की तरह रहूँगा, जीऊँगा, वाज पनिश्ड, सजा दी जाती, एंड आइसोलेटेड, आइसोलेट होता है अलग करना, जो आजकल हम कर रहे हैं ना, जैसे अभी अगर किसी को कोरोना हो जाता है तो उसको अलग कर देते हैं समाज से अलग, क्वारंटाइन, आइसोलेट, हॉस्पिटलाइज। तो उनको हॉस्पिटल की जगह कहाँ डाल दिया जाता था, उनको डाल दिया जाता था जेल के अंदर। इसे कानूनन अपराध माना जाता था अगर कोई व्यक्ति अपने समाज के प्रति ज़्यादा जवाबदेही दिखाता है, ज़्यादा नेता बनने की कोशिश करता है, तो वहाँ पर ये सब देखा जाता था। तो साउथ अफ्रीका में जिसने भी ये ड्यूटी की अपने लोगों के प्रति, इनएविटेबली उसे पक्के रूप से, निश्चित रूप से रिप्ड फ्रॉम हिज फैमिली, और अपने परिवार से भी अलग कर दिया जाता था। एंड हिज होम, उसे घर नहीं जाने दिया जाता था। And was forced to live a life apart, एक अलग से दुनिया में, एक अलग पार्ट में, एक अलग हिस्से में उसे अपनी ज़िंदगी बितानी पड़ती थी। A twilight existence of secrecy and rebellion, उसकी देखिए लाइफ कैसे बन जाती थी, रिबेलियन, कि मानो कि कोई विद्रोही है, उसने समाज के खिलाफ विद्रोह कर दिया है, विद्रोही के रूप में उसे जेल भेज दिया जाता था। I did not in the beginning, जब मैंने शुरुआत की अपने संघर्ष की, आज़ादी के लिए संघर्ष की, तो उस बिगनिंग में, शुरुआत में, chose to place my people above my family, not मैंने नहीं, अपने परिवार से ऊपर मैंने अपनी सोसाइटी को कभी नहीं माना। But in attempting to serve, लेकिन जैसे मैंने समाज की सेवा करने की कोशिश की, my people, I found that I was prevented from fulfilling my obligations as a son. Prevent करना, वंचित करना, मुझे वंचित कर दिया गया अपनी ड्यूटी एक बेटे के रूप में, भाई, पिता और हस्बैंड के रूप में ड्यूटी करने से मुझे वंचित कर दिया गया। क्या हुआ कि जब इनके पिता की डेथ हुई तो इन्हें एक बेटे के रूप में उन्हें अंतिम श्रद्धांजलि मुखाग्नि देने के लिए, अंतिम संस्कार के लिए भी छुट्टी नहीं दी गई। इनके भाई की डेथ हुई तो भी इनको छुट्टी नहीं दी गई, इनको जेल में ही रखा गया। इनकी बेटी एक जो थी वो उनकी डेथ हो गई बीमारी से, तो भी इन्हें परिवार के पास नहीं जाने दिया। एंड एज ए हस्बैंड अपनी वाइफ के लिए भी ये कुछ नहीं कर पाए और अंत में उन्होंने भी इनसे तलाक ले लिया। तो जैसे ही समाज के प्रति जवाबदेही इन्होंने पूरी करने की कोशिश की तो इनका परिवार की जिम्मेवारी जो थी वो पूरी नहीं कर पाए। What is the name of the chapter? Nelson Mandela, a long walk to freedom हम कर रहे हैं, जो कक्षा 10 में NCERT का सेकंड चैप्टर है। नेम ऑफ द राइटर स्वयं नेल्सन मंडेला ने ही लिखा है। ये ऑटोबायोग्राफी है। ऑटो मैंने खुद, बायो मैंने जीवन, अपने ही जीवन के बारे में खुद ही ग्राफी की है, खुद ही लिखा है, तो it becomes autobiography. Question number 3, what are the twin applications? बिल्कुल दो हैं, एक फैमिली की, एक सोसाइटी की। क्वेश्चन नंबर 4, how are people treated in South Africa? They are punished, उनको सजा दी जाती थी एंड आइसोलेटेड, समाज से उनको अलग कर दिया जाता था। एक लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 5 इसी पैसेज का है। How did he look at people first? शुरू शुरू में उसने लोगों को कैसे देखा? He did not look them above family in the beginning, परिवार से ऊपर शुरू में नहीं देखा, लेकिन अंग्रेजों के या गोरी चमड़ी वाले अफ्रीका के निवासियों के इस बर्ताव के कारण फिर अंत में उन्होंने परिवार की जगह अपने देश को अधिक महत्व दिया और उसकी आज़ादी की लड़ाई में एक लंबा संघर्ष किया। That is a long walk to freedom. That is all for today. Thank you, thank you very much.